Hello guys, my name is Harshit, continuing with our bash scripting topic. So इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फंक्शंस के बारे में, ठीक है। अब जिनका programming से कोई आस्था वास्ता ही नहीं था, ठीक है, जो बिल्कुल नए हैं programming के लिए, उनको पहले सबसे पहले समझा देते हैं, थोड़ा सा एक बैकग्राउंड देके कि फंक्शंस होते किस लिए हैं, क्यों यूज आते हैं। अब बेसिकली देखो, इसको समझाया जाए अगर बहुत इजी लैंग्वेज में, हिंदी में मैं बहुत आराम से समझाऊं तो खांचे वर्ड सुना आपने, खांचा होता है एक, यानी कि जैसे कोई सुनार है जो गोल्ड, मतलब गोल्ड का कुछ बनाता है, तो वो कैसे बनाता है, उसको इयरिंग्स वगैरह या कुछ भी बनाना होता है तो उसने क्या कर रखा होता है, उसने एक टेम्पलेट सा तैयार कर रखा होता है, यानी कि एक खांचा तैयार कर रखा होता है, उसमें वो लिक्विड गोल्ड डालता है, सोना जो है ठंडा होता है और वो तैयार होकर बाहर आ जाता है। कुछ भी चीजें ऐसे बहुत सारी चीजें आपको मिल जाएगी रियलिटी में बाहर निकलोगे तो, जो मतलब पहले से ही उसका खांचा तैयार होता है, ठीक है, पहले से ही वो एरिया तैयार होता है, उसके अंदर आपको कोई भी लिक्विड चीज डालनी है वो जम जाता है। आइस ट्रे का एग्जाम्पल ले लेते हैं, आइस ट्रे होती है, आइस ट्रे में आप पानी डालते हो वो जम जाती है और उसके बाद आप आइस निकाल लेते हो उसी शेप की, जिस शेप की आइस ट्रे होगी, अलग अलग टाइप्स की आती है, क्यूब्स फॉर्म में आती है, सर्कल फॉर्म में आती है, जैसे भी आती है, आप उसमें पानी डालो वो जम जाएगी। तो क्या है, आपका एक टेम्पलेट तैयार है, एक टेम्पलेट। अब आप उसमें पानी की जगह कुछ भी डालो, पानी की जगह आप उसमें नींबू पानी डालो, आप रूह अफ़ज़ा डालो, आप उसमें कॉफी डालो, उसे कोई मतलब नहीं है, वो उसी शेप में जमा देगा उस लिक्विड को, है ना। तो वैसे ही फंक्शंस होते हैं हमारे लिए। फंक्शंस में क्या होता है कि आपको पता है कि मेरे को ये कोड को छह बार रन करना है, लेकिन इसमें मुझे छोटे-छोटे चेंजेस करने हैं, बहुत छोटे-छोटे। तो क्या मैं हर बार छह बार के लिए उसी कोड को दोबारा रिपीट करता हूँ, रिपीट करता हूँ, रिपीट करता हूँ? उससे बढ़िया आप क्या कर सकते हो, एक टेम्पलेट बना सकते हो। टेम्पलेट बना सकते हो कि जैसे मान लो आपको करना है कि माय नेम इज, जो भी आपको प्रिंट करना है, ठीक है, जो भी यूजर देगा, माय नेम इज तो कॉमन रहेगा हर किसी में। जैसे आपने डाला हर्षित तो उसमें आ जाएगा माय नेम इज हर्षित, सामने वाले ने डाला कि माय नेम इज और उसके बाद उसने डाल दिया साइबर एक्सपर्ट, तो प्रिंट होना चाहिए my name is cyber expert. तो हमारा एक चीज कॉमन है जो कि है माय नेम इज, और यूजर इनपुट भी ले रहा है, ये सब कोड हमारा कॉमन है, बस बदल क्या रहा है, जो यूजर डाल रहा है, जो भी अपना नाम डाल रहा है वो चीज बदल रही है। तो उसके लिए क्या आप हर बार नया कोड लिखोगे, तो उसके लिए हम फंक्शंस बनाते हैं, यानी कि वो टेम्पलेट की तरह काम करते हैं हमारे लिए। पहले से ही प्रिपेयर कर रखा है हमने कोड, बस उसमें थोड़े बहुत चेंजेस करने हैं, जो भी आप डालोगे उसके हिसाब से चेंजेस हो गए और वो तैयार होके मिल जाएगा। ये होते हैं फंक्शंस। अब फंक्शंस bash स्क्रिप्टिंग में काम कैसे करते हैं ये पढ़ते हैं। बिन bash, ठीक है, ताकि सिस्टम को पता चल पाए कि bash से रन करनी है इस फाइल को। उसके बाद हम यहाँ पे अपना फंक्शन डिफाइन करते हैं सबसे पहले कि क्या फंक्शन है, ठीक है। फंक्शन का नाम कुछ भी दे सकते हो, मैं हर्षित दे देता हूँ, ठीक है, हर्षित में जान के देना ताकि आपको एक अच्छा सा एग्जांपल मिल जाए कि आप कुछ भी ले सकते हो फंक्शन का नाम, यहाँ आप कुछ भी रख सकते हो, आपकी मर्जी होती है, ठीक है, यहाँ आप कुछ भी रख सकते हो। इसका यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले आपको ये दो ब्रैकेट्स देने होते हैं, ठीक है, ओपन ब्रैकेट और क्लोज ब्रैकेट दो देने होते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक कर्ली ब्रैकेट और उसके अंदर जो भी आप लिखोगे, अब यहाँ पे आप जो भी लिखोगे, अब इस फंक्शन के अंदर का पार्ट है ये सब, जो भी आप लिखोगे इसके अंदर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम नॉर्मल से लिख देते हैं, सबसे पहले इजी से करते हैं स्टार्टिंग, हेलो वर्ल्ड, हम कुछ चेंजेस नहीं चाहते, हेलो वर्ल्ड। अब आप इसको छह बार प्रिंट करो, कोई दिक्कत नहीं। अब आपको पता है क्या करना है सिर्फ, अब आपने हर्षित लिख दिया ना इसे यहाँ पे, अगर मैं यहाँ लिखूं, अभी इसको रन करके देखते हैं सबसे पहले। अब इसको रन करते हैं फंक डॉट एस एच, ठीक है। अब आप देखोगे यहाँ कोई एरर भी नहीं आया, कुछ नहीं आया, ठीक है, बिल्कुल कोई आउटपुट प्रिंट नहीं हुआ। लेकिन हमने तो इसे कहा था कि इको हेलो वर्ल्ड, तो यहाँ हुआ क्यों नहीं? क्योंकि ये हमने इसको एक खांचा बना दिया, यानी कि हमने एक टेम्पलेट बना दिया। उस टेम्पलेट को कॉल भी तो करोगे जब तक उसमें सोना डालोगे नहीं पिघला के, जब तक उस आइस ट्रे के अंदर आप पानी नहीं डालोगे तो फायदा क्या। तो उसके लिए हमें सबसे पहले इसे कॉल करना पड़ता है। तो हर्षित यहाँ लिखते हैं, हर्षित, ठीक है। अब जैसे ये हर्षित पढ़ेगा, हर्षित पढ़ते ही ये यहाँ पे चला जाएगा, ठीक है, ये यहाँ पे आ जाएगा। ये देखेगा कि भाई हर्षित ऊपर कहाँ असाइन कर रखा है, ये देखेगा ये तो फंक्शन का नाम है, और ये उस पूरे फंक्शन को रन कर देगा। अब देखो यहाँ पे अगर मैं सेम चीज को करूंगा, मैंने हर्षित प्रिंट लिखा है और यहाँ करूंगा तो अब देखो इसने हेलो वर्ल्ड प्रिंट कर दिया, जबकि हमने ऐसा कुछ नहीं लिखा था कि इको हेलो वर्ल्ड, हमने सिर्फ हर्षित लिखा है यहाँ पे, नई चीज जो नई चीज लिखी, ठीक है। लेकिन अब मैं यहाँ पे कितनी बार भी हर्षित लिखूं, देखो हर्षित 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 हर्षित, यहाँ हमने इतनी बार हर्षित लिख दिया, छह बार लिख दिया, ठीक है। अब अगर आप मैं इसको रन करूंगा ना तो देखो छह बार हेलो वर्ल्ड प्रिंट हुआ, क्योंकि हमने छह बार एक ही कोड को बुलाया है, ठीक है। तो अब मैं इसको पूरे में कितना बड़ा, मेरा तीन हजार लाइन का कोड हो, मेरा चार हजार एक लाख लाइन का कोड हो, जितनी बार मैं हर्षित लिखूंगा इतना जहाँ पे जो भी कोड होगा इसके अंदर वो चल जाएगा। तो आपको बार बार एक ही कोड लिखने की जरूरत नहीं, आप फंक्शंस के अंदर डाल सकते हो, आप अपना कोड रिड्यूस करने के लिए, कम करने के लिए, ठीक है, अपना काम टाइम बचाने के लिए। अब यहाँ पे आते हैं थोड़ा सा और अच्छे से इसको करते हैं। मान लो जैसे मैंने एग्जांपल दिया था नेम वाला, ठीक है, तो वही करते हैं। यहाँ मैं लिख देता हूँ my name is, my name is, और ये हर किसी के साथ चेंज होता रहेगा, है ना। तो यहाँ हम कर देते हैं डॉलर वन, डॉलर वन कर देते हैं। और अगर मैं अब लिखूं यहाँ हर्षित, ठीक है, और मेरा नाम क्या है हर्षित, ये करता हूं मैं, ठीक है। यहाँ कंफ्यूजन होगा हर्षित के साथ, एक काम करते हैं यहाँ साइबर एक्सपर्ट कर देते हैं, साइबर एक्सपर्ट, ठीक है, ये कर देते हैं द cyber expert, ठीक है। अब हर्षित ये हो गया इसका नाम, और द साइबर एक्सपर्ट क्या हुआ, ये डॉलर वन के अंदर जाने वाला है, डॉलर वन। यहाँ पे मैं अगर कुछ और देता, मान लो यहाँ पे कुछ भी दे देता, ये दिया, तो ये क्या हो जाएगा, ये डॉलर टू हो जाएगा, ठीक है, ये डॉलर टू की तरह इस फंक्शन में कॉल आएगा। फिर डॉलर थ्री अगर मैं कुछ और दे दूंगा तो ये ऐसे काम करेगा, ठीक है। तो अभी मैंने डॉलर वन यहाँ पे असाइन करा, डॉलर वन का मतलब जो भी हम आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं, हर्षित क्या आ गया, कुछ भी आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं स्पेस देके, वो डॉलर वन के अंदर काउंट होगा। तो अब यहाँ पे आएगा my name is cyber expert आना चाहिए, और ये आ गया my name is cyber expert, ठीक है। अब मुझे बार बार पूरा कोड लिखने की जरूरत नहीं है, अब मैं यहाँ पे कुछ भी नाम डालूं, ठीक है, मैं यहाँ पे डालता हूँ दोबारा से हर्षित डाल देता हूँ। अब यहाँ पे नाम है मेरा, ठीक है, फंक्शन का नेम अलग है, ये तो फंक्शन का नेम है, ये मेरा सही में नाम है माय नेम इज के लिए जो मैंने डाला है। अब मैं इसको रन करूँ, माय नेम इज हर्षित, यहाँ कुछ भी डाल सकते हो आप, ठीक है, माय नेम इज जो भी आप चाहो वो आप डाल सकते हो, ethical hacker, इसको सेव करके रन करोगे तो my name is ethical hacker run हो जाएगा। तो आपको देखो ये कोड लिखना नहीं पड़ा बार बार, आप कितनी भी बार नेम चेंज करो आपको कोई दिक्कत ही नहीं, क्योंकि सेम चीज तो वही रहेगी, बस ये डॉलर वन हर बार यहाँ पे आप जो भी डालोगे वो। तो ये फायदा होता है यहाँ पे हमारे पास फंक्शंस का। आई होप सो आपको यहाँ पे इसका मतलब, इसका यहाँ पे चीज समझ आई है कि फंक्शंस किस काम आते हैं अच्छे से, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज होती है फंक्शंस के अंदर जो बहुत कॉमनली हम यूज करते हैं, रिटर्न। रिटर्न का क्या मतलब है कि आप चाहते हो कि भाई मैं फंक्शन मेरा अगर रन हो रहा है सही से तो ये रिटर्न करे कुछ वैल्यू, जैसे कि रिटर्न, और मान लो इसे हम बोल देते हैं कि रिटर्न टेन, रिटर्न टेन बोल देते हैं कि भाई अगर ये एग्जीक्यूट सही से हो रहा है विदाउट एरर तो ये भी एग्जीक्यूट सही से होगा। तो हम इसे कह रहे हैं कि आप अगर सही से एग्जीक्यूट हो रहे हो तो हम रिटर्न टेन करो, वापस आप रिटर्न टेन करो। तो उसको हम देखने के लिए क्या कर सकते हैं, तो हम यहाँ पे लिखते हैं रेट, जो भी रिटर्न की वैल्यू होगी इक्वल्स टू डॉलर क्वेश्चन। तो ये वैल्यू क्या होती है बेसिकली मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ अगर आप कंफ्यूज हो गए, ठीक है। ये तो नॉर्मल वेरिएबल है, इसकी जगह ए बी सी डी कुछ भी लिख सकते हो। रेट तो मैंने ऐसे लिखा है समझाने के लिए। ये जो चीज है डॉलर क्वेश्चन मार्क, इसका मतलब क्या होता है, जो भी आपने पिछला कमांड चलाया है, फंक्शन चलाया, कमांड चलाया, उसकी रिटर्न वैल्यू को अपने अंदर स्टोर करता है ये चीज। तो यहाँ पे पिछले कमांड का रिटर्न वैल्यू क्या होगा, टेन। तो यहाँ पे रेट के अंदर क्या स्टोर हो जाएगा, टेन। जो भी पिछले कमांड की रिटर्न वैल्यू होगी वो इसके अंदर स्टोर हो जाएगी। अब मैं अगर यहाँ पे करूँ इको और यहाँ कर देते हैं रिटर्न वैल्यू इज, और यहाँ पे हम कर देते हैं रेट, डॉलर रेट, ठीक है। डॉलर रेट के अंदर क्या होना चाहिए, अब टेन आना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसने क्या रिटर्न करा होगा, टेन, इसने रिटर्न करा होगा टेन। और रेट क्या काम कर रहा है यहाँ पे, ये ये चीज क्या काम करती है, जो भी इससे पिछला कमांड है, यानी कि ये फंक्शन है, कमांड है, जो भी है, उसकी रिटर्न वैल्यू अपने अंदर कैप्चर कर लेता है डॉलर और क्वेश्चन मार्क, ठीक है। और वो हमने रिटर्न को असाइन कर दिया, तो डॉलर रिटर्न के अंदर टेन होना चाहिए। तो अब मैं इसको रन करके दिखाऊंगा अगर आपको, तो देखो माई रिटर्न वैल्यू इज टेन। ऐसा नहीं है कि मैंने यहाँ पे टेन लिखा था, मैंने यहाँ के लिखा था डॉलर रेट, रेट के अंदर क्या आ गया, ये return value. So I hope so आपको कॉन्सेप्ट समझ आया हो कैसे फंक्शंस वर्क करते हैं, आई होप सो आपको समझ आया हो कैसे रिटर्न वैल्यू लेते हैं, ठीक है। So please like the video, subscribe the channel, thank you and good bye.